नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। अगले साल यानी साल 2022 में देश के पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं और ऐसे में सबकी नजरें उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव पर भी टिकी है, क्योंकि bihar के विभिन्न दलों ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। bihar के विभिन्न दल अब उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अपनी पैठ बैठाने को तैयार हैं और इसको लेकर जदयू ने भी अपनी तैयारियां पूरी कर ली है। लगातार पार्टी की ओर से आए दिन मीटिंग बुलाई जा रही है, चुनाव प्रचार प्रसार करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं और अब जल्द ही जदयू अपने विस्तारीकरण को लेकर पूरी तरीके से जुट जाएगी। लेकिन जदयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाने के लिए जदयू के नेता भी अभी से ही तैयारियों में जुट गए हैं। वो लगातार प्रयासरत है कि कैसे जदयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाए। बता दें कि मणिपुर और उत्तर प्रदेश में जदयू अपने विस्तारीकरण का फैसला कर चुकी है। मणिपुर और उत्तर प्रदेश में जदयू अपनी पैठ बैठाने को तैयार है, लेकिन जदयू को अब जम्मू कश्मीर में होने वाले विधानसभा चुनाव का भी इंतजार है। जदयू ने यह ठान लिया है कि वो जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव में भी लड़ेगी और अपनी पार्टी को राष्ट्र पार्टी का दर्जा दिलाकर रहेगी। बता दें कि जदयू को राष्ट्र पार्टी का दर्जा हासिल करने के लिए उत्तर प्रदेश व मणिपुर सहित जम्मू और कश्मीर के विधानसभा चुनाव का इंतजार है। पार्टी के बड़े नेताओं का दौरा इन तीन राज्यों में शुरू हो चुका है। फिलहाल पार्टी को दो राज्यों bihar और अरुणाचल प्रदेश में राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिल चुका है। वहीं राष्ट्र पार्टी का दर्जा हासिल करने की शर्तों में एक शर्त के अनुसार पार्टी को कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा हासिल होना अनिवार्य है। ऐसे में आगामी तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव में पार्टी सक्रिय रूप से शामिल होने की तैयारी कर रही है। हालांकि फिलहाल केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में विधानसभा चुनाव करवाने के मसले पर निर्णय होना बाकी है। यदि निर्णय हुआ तो वहां अगले साल विधानसभा चुनाव होगा। सूत्रों के अनुसार उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी के उम्मीदवारों की घोषणा जल्द होने की संभावना है। वहां पार्टी एनडीए में भाजपा के तालमेल के साथ चुनाव लड़ने को तैयार है। वहीं मणिपुर में पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए स्वयं राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह के नेतृत्व में पार्टी के राष्ट्रीय नेता दौरा कर रहे हैं। पिछले दिनों जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी पार्टी नेताओं से कहा था कि जदयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाने में सभी मिलजुल कर काम करें। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने शनिवार को कहा है कि मणिपुर विधानसभा क्षेत्र से जदयू चुनाव लड़ेगा। ये बातें उन्होंने तीन दिवसीय दौरे के दूसरे दिन मणिपुर के विष्णुपुर जिला स्थित मोइरांग में जदयू जिला कार्यकर्ता सम्मेलन में कही। इस दौरान मोइरांग में राष्ट्रीय अध्यक्ष ने आईएनए मेमोरियल में स्वाधीनता संग्राम के महानायक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इस दौरान मणिपुर जदयू प्रदेश अध्यक्ष हंगकांग पा, पाओ तालीहुल, पार्टी के प्रधान महासचिव केसी त्यागी, राष्ट्रीय महासचिव अफाक अहमद खान, राष्ट्रीय सचिव मणिपुर प्रभारी सह सांसद आरपी मंडल मौजूद रहे। बता दें कि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने यह ऐलान कर दिया है कि जदयू अपने पूरे दमखम के साथ तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव को लड़ेगी। जदयू ने अपनी तैयारी विधानसभा चुनाव को लेकर शुरू कर दी है और विभिन्न राज्यों में अब जदयू के बड़े नेताओं का दौरा भी शुरू हो चुका है। खुद ललन सिंह मणिपुर में मौजूद है और वहां उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए यह भी कहा कि मणिपुर में जदयू चुनाव लड़ेगी और जीत भी हासिल करेगी। इसके साथ साथ जदयू अपनी पैठ बैठाने को जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव में भी तैयार है। अभी के लिए बस इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।